नमस्ते दोस्तों, MAMTA KI RASOI में आपका स्वागत है। आज हम fara बनाना बताएंगे। इसे भाप में पकाया जाता है और बिना ऑयल के ही यह रेसिपी बन करके जल्दी तैयार हो जाती है और बहुत ही टेस्टी हेल्दी ये होती है। और इसे बहुत जगह पीठा भी बोलते हैं। तो हम यहाँ चने दाल से बनाएंगे fara या पीठा जो भी आप बोलते हो उसको हम गेहूं के आटा से बनाएंगे और चने दाल का बनाएंगे। तो चलिए हम fara को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हम यहाँ दाल को ओवरनाइट फूलने के लिए छोड़ दिए थे। आप चाहें तो दाल को जस्ट तुरंत बनाना हो तो आप इसको गर्म पानी में डाल करके छोड़ दीजिए तो ये जल्दी फूल जाएगी और जल्दीबाजी में बन जाएगी। तो हमने यहाँ इसको रात भर छोड़ दिया था तो अच्छी तरह से ये फूल गई है। आप चाहें तो इसको जल्दी में फुलाना चाहें तो गर्म पानी में डाल करके दो तीन घंटे में अच्छी तरह से फूल जाएगी। अब हम मेरी दाल रात भर फूली हुई थी तो हम धो लिए हैं इसको एक दो पानी से साफ़ करके, और मिक्सी का हमने यहाँ पे एक जार ले लिया है और इसको इसमें डाल दिए हैं। और डालने के बाद अब हम यहाँ पे एक टुकड़ा अदरक का डाल दिए हैं और दो हरी मिर्च हमने यहाँ पे डाल दिया है और पाँच छः कली लहसुन का हमने डाल दिया है। तो ये सब चीज़ हमने यहाँ पे डाल दिया है। उसके बाद यहाँ हमने इसमें नमक डाल दिया है आधा चम्मच। तो हमने आधा चम्मच नमक डाला है क्योंकि हमने एक कटोरी दाल लिया था, टेस्ट के अनुसार से आप नमक डाल दीजिए। और आधा चम्मच हमने हल्दी पाउडर को डाल दिया है छोटी चम्मच से, और इसको हम मिक्सी में चला लेते हैं। तो हमने यहाँ पे पानी बस एक चम्मच दो चम्मच यहाँ पे पानी डाला था, ज़्यादा पानी डाल के आपको गीला बैटर को नहीं करना है। तो बस आप अंदाज से देख लीजिएगा तो और उसी तरीके से पानी डालिएगा। तो हमने मिक्सी में इसको दरदरा मोटा ही पीस के तैयार कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे हमने हरी धनिया पत्ती को काट लिया है और इसको डाल देते हैं, जिससे कि हमारा fara बहुत टेस्टी बनता है। धनिया पत्ती आप डालिएगा तो टेस्ट अच्छा आ जाएगा। उसके बाद धनिया पत्ती डाल करके हमने यहाँ पे मिक्स कर लिया है। अब हम गेहूं का आटा ले लिए हैं। तो हमने यहाँ पे गेहूं का आटा ले लिया है और इसको हम गूँथ लेंगे। तो पानी डाल करके रोटी का आटा जैसे हम गूँथते हैं उसी तरह से हमको ये आटा गूँथ के तैयार कर लेना है। तो हमने यहाँ पे आटा गूँथ करके देखिए अच्छी तरह से मैश करके और तैयार कर लिया है, गूँथ लिया है। ये गेहूं का आटा से मैं fara को बना रही हूँ। आप चाहें तो आप चावल के आटे से भी fara को बना सकते हैं। मैं यहाँ गेहूं का आटा से बना रही हूँ। अब गेहूं का आटा गूँथने के बाद अब हम यहाँ पे इसका लोई तैयार कर लेंगे, बॉल्स। तो देखिए इस तरह से आप ना ज़्यादा मेरा लोई बड़ा है ना ज़्यादा छोटा है, मीडियम साइज़ का ही हमने यहाँ पे लोई लिया है। और इसको लेने के बाद अब हम इसको गोल कर लेते हैं और अच्छी तरह से थोड़ा सा हम इसमें सूखा आटा लगा लेंगे। तो हमने यहाँ पे सूखा आटा गेहूं का लगा लिया है और लगा करके इसको बेलन से इस तरह से बेल लेते हैं। तो देखिए हमने यहाँ बेल करके बहुत ज़्यादा बड़ा रोटी नहीं बेलना है, आपको थोड़ा छोटा ही रोटी, मतलब पूरी से बड़ा और रोटी से छोटा यानी मीडियम साइज़ की आपको बेल करके तैयार कर लेना है। तो इस तरह से हमने यहाँ पे बेल करके देखिए इस तरह से तैयार कर लिए हैं, और ना ज़्यादा मोटा और ना ज़्यादा बहुत पतला ही। तो इसी तरीका का आपको तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे हमने बेल के तैयार कर लिया है। अब हम इसमें दाल का जो बैटर बना के रखे थे उसको मैं इसमें डाल दूँगी। तो हमने चना दाल का जो बैटर रखा था इसको मैं बीच में इस तरह से एक चमचे से फैला देते हैं। तो देखिए इस तरह से हम डाल करके एक चमचे से इसमें डाल दिया है। तो हमने यहाँ पे छोटे चम्मच से डाल रही थी इसलिए दो तीन चम्मच हमने डाल दिया है। आप बड़े चमचे से डालें तो जैसा कम ज़्यादा आप देख लीजिएगा। तो हमने यहाँ पे बीच में डाल दिया है और इसको इस तरह से इसका हम बंद कर देते हैं मुंह। तो इस तरह से देखिए हमने इसको बंद कर लिया है, बना लिया है। अब हम यहाँ पे इसको एक फूक ले लेते हैं और इसको इस तरह से हम लॉक कर देंगे ताकि अच्छी तरह से ये बंद हो जाए और मुंह इसका नहीं खुले। तो आप चाहें तो ऐसे भी दबा करके हाथ से भी नॉर्मल बंद कर सकते हैं, चाहे फोक से भी, ऐसे हाथ से भी आप दबा दीजिएगा तो बंद हो जाएगी। और हम यहाँ पे फोक से थोड़ा सा डिज़ाइन बन गया है तो हमने यहाँ फोक से कर लिया था। तो इस तरह से सारे फरे को बना करके तैयार कर लेना है। तो हमने सारे फरे को दाल में बना करके इस तरह से लॉक करके और फोक से तैयार कर लिया है, रख लिया है पहले हमने प्लेट में। उसके बाद इधर गैस के तरफ चलते हैं। तो हमने यहाँ गैस पे कढ़ाई चढ़ा दिया है और इसमें हम पानी डाल दिए हैं। तो पानी यहाँ पे हमने दो गिलास पानी डाल दिया है। अब पानी आप कम या ज़्यादा जितना कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे जितना पीठा हो डालिएगा उस हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिएगा। पानी डालने के बाद यहाँ पे हमने एक चम्मच थोड़ा सा नमक हमने डाल दिया है और नमक डालने के बाद पानी को गर्म कर लिया है। तो पानी हमारी गर्म हो गई है। अब हम इसमें एक एक करके पीठा को इसमें यानी कि फरे को इसमें हम डाल देते हैं। तो जितने फरे आपके कढ़ाई में आ सकेगी, जितनी बड़ी बर्तन है उसी हिसाब से आप डालिएगा। तो हमने यहाँ पे फरे को डाल दिया है और लगभग पाँच मिनट हमने यहाँ पे छोड़ दिया है मीडियम आंच पे बॉयल होने के लिए। तो ये पाँच मिनट हो गई है बॉयल होते हुए इसको। अब हम दूसरी तरफ फरे को पलट देते हैं। एक तरफ अच्छी तरह से ये पाँच मिनट पक गई है। अब हम दूसरी तरफ भी पलट करके पाँच छः मिनट पका लेते हैं। तो हमने यहाँ पे पाँच से छः मिनट तक दूसरी तरफ भी फरे को पका लिया है। तो देखिए यहाँ पे लगभग हमने दस से बारह मिनट तक फरे को टोटल पकाया है और पका करके अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इस तरह से हम इसको पानी से छान करके निकाल लेंगे। तो हमने यहाँ एक बर्तन में पानी से छान के निकाल लिया है और ठंडे करने के लिए छोड़ दिए थे। तो ये अब ठंडी हो गई है अच्छी तरह से हमारी फरा। अब हम यहाँ पे इसको एक प्लेट में इसको कट कर लेते हैं।
तो इसको एक चाकू से हमने यहाँ पे पीस में कट कर लेना है। तो देखिए हम यहाँ पे फड़े को इस तरह से कट कर लेते हैं पीस में। तो आप छोटे बड़े पीस इसमें अपना मनचाहा आकार का कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे तीन पीस इसमें आ गया मेरा। तो देखिए हमने यहाँ पे इसको पीस में कट कर लिया है और कट करने के बाद अब ये हमारी फड़ा बन करके बिल्कुल तैयार हो गई है। आप इसको गर्मा गर्म खाइए, बहुत पसंद आएगी। या फिर चाहे तो इसको फ्राई भी करके खा खा सकते हैं। इसमें कड़ी पत्ता, राई वगैरह से फ्राई इसमें कर लीजिए और फड़े को खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे चटनी के साथ आप खाइए, अचार के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। गर्मा गर्म ये गेहूं के आटे से बना हुआ फरा। तो चलिए इस रेसिपी को आप तैयार कीजिए और बताइए कि आपको कैसा लगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।